हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Rita's Tadka चैनल में। और आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ वेज चाउमीन की रेसिपी। इसे आप मिनटों में बना सकते हैं और बच्चों को तो चाउमीन बहुत ही पसंद है खाना। लेकिन चाउमीन बनाते समय क्या होता है, कई बार चाउमीन चिपक जाती है और वो टेस्ट नहीं आता है जैसी हम बाज़ार में खाते हैं। तो बिल्कुल बाज़ार जैसा टेस्ट इस चाउमीन का आएगा और ये देखिए कितनी यम्मी लग रही है देखने में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो चाउमीन बनाने के लिए सबसे पहले हमें पानी उबालना है। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में पानी ले लिया है, इसको उबालेंगे। तो आप इसी तरीके के कोई बड़ा सा बर्तन लें जिसमें चाउमीन को आपको उबालना है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के करीब नमक और साथ ही में हम इसमें ऑयल डालेंगे दो बड़े चम्मच। इससे क्या होगा, जब हम नूडल्स को उबालेंगे तो वो आपस में चिपकेंगे नहीं। ऑयल डालने के बाद अब गैस की फ्लेम को हम हाई कर देंगे और इसमें एक अच्छा सा उबाल आने देंगे। तो आप कोशिश करें कि नूडल्स उबालने के लिए आप कोई भी बड़ा सा बर्तन लें जिससे कि नूडल्स आसानी से उबल सकें। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें अच्छा सा उबाल आ गया है। अब इसमें हम ये एक पैकेट डाल देंगे नूडल्स। तो मैंने यहाँ पे ये हक्का नूडल्स लिया है, ये मार्केट में आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई कर देंगे और इसको हम थोड़ा सा उबाल लेंगे। थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे ये हल्के से इस तरीके से खुलने लगे हैं। तो धीरे धीरे हम इसको इस तरीके से फैला देंगे। तो हमें इसे तोड़ना नहीं है, इसी तरीके से हम उबालेंगे। तो बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है, पाँच से छः मिनट तक हमें इसे उबालना है या तब तक उबालना है जब तक नूडल्स सेवेंटी परसेंट तक ना उबल जाएं, मतलब पूरा हमें हंड्रेड परसेंट तक इसे नहीं उबालना है। तो एक बार इस तरीके से इसको बीच बीच में हिलाते रहेंगे। तो एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं। तो इस तरीके से हाथों से हम इसे हल्का सा दबाएंगे तो ये हल्के से कच्चे दिख रहे हैं। इसका मतलब ये सेवेंटी परसेंट तक उबले हैं, अभी थोड़े से कच्चे हैं। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे किसी भी छन्नी में छान लेंगे। और छानने के बाद तुरंत हम इसके ऊपर डाल देंगे ठंडा पानी, क्योंकि हमें इसे और ज़्यादा गर्म नहीं रखना है। ठंडा पानी डालने से क्या होगा, ये इतने ही पके रहेंगे और ज़्यादा नहीं पकेंगे। अब हम इसका पानी सारा निकालने के बाद इसे ट्रांसफ़र कर देंगे किसी भी बड़ी सी प्लेट में या आप कोई भी परात ले लें। इस तरीके से इसे फैला देंगे। इससे क्या है, ये आपस में चिपकेंगे भी नहीं। और साथ ही में थोड़ा सा ऑयल और इसके ऊपर डाल देंगे एक चम्मच के करीब, और हाथों से इस तरीके से ऑयल को सारे नूडल्स के ऊपर लगा देंगे। आपने देखा होगा कई बार हम नूडल्स बनाते हैं तो वो चिपक जाते हैं। उसका रीज़न यही है कि हम उसे ऐसे ही छन्नी में रहने देते हैं जिससे कि वो ठंडे होके चिपक जाते हैं। अब इसे उठा के हम साइड में रख देंगे और अब हम ले लेंगे कोई भी बड़ी सी कढ़ाई। तो मैंने यहाँ पे ये लोहे की कढ़ाई ली है क्योंकि ये थोड़ी सी मोटे तले की होती है, इसमें नूडल्स चिपकेंगे भी नहीं और साथ ही में जलेंगे भी नहीं। अब हम इसके चारों साइड इस तरीके से फैलाते हुए ऑयल डालेंगे चार से पाँच बड़े चम्मच।
और गैस की फ्लेम को आपको यहाँ पे मीडियम टू हाई रखना है। और ऑयल को भी आपको इसी तरीके से चारों साइड से कढ़ाई के ऊपर डालना है। और अब यहाँ पे हम ले लेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई गाजर, एक प्याज ले लेंगे, लंबा काट लेंगे उसको, थोड़ी सी स्प्रिंग अनियन ले लेंगे, साथ ही में पत्ता गोभी ले लेंगे इस तरीके से बारीक कटी हुई, साथ ही में ले लेंगे शिमला मिर्च। अब यहाँ पे सब्जियाँ आप इसमें कुछ भी डाल सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। साथ ही में ले लेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। और जैसे ही ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे पहले प्याज, और प्याज को हम कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे। तो बहुत ज़्यादा हमें प्याज को नहीं भूनना है, कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे। और जैसे आप देखेंगे हल्की सी प्याज भुन गई है, हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट। तो मैं यहाँ पे एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट यूज़ कर रही हूँ, आप इसकी जगह पे बारीक कटा हुआ लहसुन या अदरक भी डाल सकते हैं। अगर आप इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन डाल रहे हैं तो प्याज से पहले आप लहसुन को भूनें, उसके बाद प्याज डालें। अब इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी डाल देंगे और साथ ही में सब्जियाँ भी डाल देंगे। तो अभी हम इसमें डालेंगे गाजर, पत्ता गोभी और साथ ही में स्प्रिंग अनियन। अभी हम यहाँ पे शिमला मिर्च नहीं डालेंगे, इन सबको कुछ सेकंड के लिए हम हल्का सा सौटे कर लेंगे। तो चाउमीन बनाते समय सारी सब्जियों को हमें बिल्कुल अच्छे से पकाना नहीं है, हल्का सा कच्चा ही रहने देंगे। और बस कुछ सेकंड के बाद अब इसमें हम डाल देंगे शिमला मिर्च और इसे भी हम कुछ सेकंड के लिए हल्का सा इसमें भून लेंगे। अगर आपके पास ये लोहे वाली कढ़ाई नहीं है तो आप कोई भी नॉन स्टिक कढ़ाई भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, उसमें भी नूडल्स नहीं चिपकते हैं। और सारी सब्जियों को हल्का सा भूनने के बाद अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच शेजवान सॉस। तो ये आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, आप यहाँ पे दो चम्मच शेजवान सॉस भी डाल सकते हैं। साथ ही में डाल देंगे दो बड़े चम्मच सोया सॉस और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे रेड चिली सॉस एक बड़ा चम्मच। साथ ही में टमाटो केचप डाल देंगे दो बड़े चम्मच के करीब और इसमें हम डालेंगे वाइट विनेगर एक चम्मच। यहाँ पे मैंने ग्रीन सॉस का यूज़ नहीं किया है, आप इसमें ग्रीन सॉस भी डाल सकते हैं एक से दो चम्मच के करीब। सारी चीज़ों को हल्का सा मिक्स कर लेंगे और अब इसमें हम ये नूडल्स डाल देंगे। और आप देख सकते हैं ये नूडल्स बिल्कुल भी आपस में नहीं चिपके हैं क्योंकि हमने इसे प्लेट के अंदर फैला दिया था, तो इसी तरीके से आपको फैलाना है। अब हम एक हाथ में ले लेंगे फोक और इस तरीके से इसको मिक्स करेंगे। दोनों हाथों से आप इसे मिक्स करेंगे तो बहुत ही आसानी से सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होती है। अगर आपको यहाँ पे इसमें सोया सॉस, चिली सॉस या टमाटो केचप थोड़ा सा कम लग रहा है तो आप इसमें और ऐड कर सकते हैं अपने स्वाद अनुसार, जैसा भी आपको पसंद है। तो बस सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद थोड़ी देर तक हम इसे और ऐसे ही भूनेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे, जिससे कि नूडल्स थोड़े से कच्चे जो रह गए हैं वो भी पक जाएं।
और ये देखिए, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद, थोड़ी देर पकाने के बाद यहाँ पे ये वेज चाउमीन बन के हमारी रेडी है। आप देख सकते हैं, देखने में बिल्कुल ऐसी लग रही है जैसी हम बाहर खाते हैं। अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो देखा आपने, बहुत ही इजी रेसिपी है, ज़रूर आप इसे ट्राई कीजिए एक बार इस तरीके से, आपको इसका टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट लगेगा। और ट्राई करने के बाद मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के ज़रूर बताइएगा। साथ ही में मेरी आज की वीडियो आपको कैसी लगी ये भी ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो हम जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।